सिरफ एक हफ्ता इसे अपने चहरे पर लगा लीजिए आपका चहरा शीशे की तरह चमक उठेगा दमक उठेगा अगर आपके चहरे पर भी छोटे छोटे दाने हो जाते हैं गर्मी के मौसम में या फिर पिंपल आपके मार्क्स छोड़के जाट चुके हैं आपके स्किन एकदम रौनक खोड़ चुकी है जुरियां समय से पहले आने लगी है अगर ये सारी समस्याएं आप फेस कर रहे हैं तो बिलकुल मत खबराईए इसके लिए आपको किसी दॉक्टर के पास जाने की जुरत नहीं बलकि आपको मेरा वीडियो स्राटिंग टू एंड ध्यान से सुनना है और सिरफ फॉलो करना है और एक हफते बाद अपने चहरी की रौनक आप खुद देकर हैरान रहे जाएंगी लेकिन हाँ एक बात क्लियर कर देती हूँ कि मेरा आज का वीडियो सिरफ गर्ल्स के लिए नहीं बलकि बॉइस भी इसको फॉलो करके अपनी स्किन को फ्लॉलेस बना सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी फामिली के साथ जुड़ना चाहते हैं तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए आपके वहाँ पे रिट बटन है उस पर क्लिक करिए और वहाँ पे चोट इसी टन टन घंटी आइकन बनी है जिसको क्लिक करें ताकि जब भी मैं आपके टे कुछ वीडियो लेकर आँ तो आपके पास फटा फट से नोटिफिकेशन आ जाए और इसके साथ में वीडियो को ल सकते हैं घर पर अगर आप चाहते हैं कैसे बनाना है तो कमेंट करेंगा डेफिनेटली उसके उपर भी मैं वीडियो लेकर आऊंगी रोज वॉटर आधा भर लीजी आप इसमें आपको डाल ले हैं चार बड़े चमज नारियल तेल के नारियल तेल क्या करता है आपकी स्किन को डीपली क्लीन करता है जितने भी पिंपल के मांक्स हैं या कोई दाग धबे उनको हलका करता है आपकी संटान को हटाता है आपके स्किन के टेक्च्चर को इतना स्मूद और सफल बनाता है ग्लोइंग बनाता है अब आपने चार चमज में नारियल तेल आट करने के बाद दो बड़े चमज अलोविरा जेल आपके पिंपल्स रिंकल्स को दूर करता है आपकी स्किन के टेक्च्चर को सुधारता है आपके स्किन को क्लीर बनाता है अब हम इसमें अड़ करेंगे लेमन क्योंकि लेमन से अच्छा ऑप्शन मुझे लगता ही नहीं अपने फेस के लि करना है तो बस आपको क्या करना है दो से तीन ड्रॉप्स आप इसमें लेमन अट कर लीजे अगर आपको लेमन सूप नहीं करता तो आप स्किप भी कर सकते हैं इनको अच्छे से शेक करें शेक करने के बाद आपने रोजाना रात को सोने से भेले या नि अपने चेहरे को जो बी चीज़ हम एपलाइ करते हैं वह हमारे चीज़ अंदर तक जाती है बिल्कु लास्ट लेयर तक और आपकी सिक प्रॉबलम है उनसे फैट करती है और आपकी स्किन को इतने स्पॉट लेंग बिलाती है तो आपने क्या करना है अपने पेस पर स्थीम लेने के बाद में आ आप डारेक्ली स्प्रेय कर लीजिए नहीं तो आप प्लास्टिक बॉटल से कॉर्टन पे लीकवड लीजिए ये सीरम लीजिए और अपने पूरे फेस पर टाप टाप करके इसको अपलाए कर लीजिए अपलाए करने के 10 मिनट बात आप बिस्तर पर सो जाएए और सुबह मुणपक रहा उससे कमेट करकी शेर्फ जरूर करना और इसको शुकर चीज़ों करें शुगर फूट्स फ्राइट फूट झन सब चीज़ों को एवोइड करें डेली कमydd तीन से च्वा लीटर पानी पीए और स्ट्रेस ना ले तो आपकी जिंदकी और खुश्झनमा हो जा तेक जिए और स्टेहली!